madhyapradesh के विधानसभा चुनाव को लेकर सरगर्मी तेज हो गई है। राजनीतिक दलों के प्रत्याशी चुनाव प्रचार प्रसार में जोर शोर से जुटे हुए हैं। सभी प्रत्याशी जनता के बीच जाकर विकास का दावा कर उन्हें रिझाने की कोशिश कर रहे हैं। बदनावर में विधानसभा चुनाव को लेकर SADHNANEWS ने जनता से खास बातचीत की। देखिए लोगों ने क्या कुछ कहा।
नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। मैं ओम प्रकाश टेलर, भारतीय SADHNANEWS madhyapradesh से। आज हम लोग चावला चावला टी में जो बदनावर विधानसभा के अंतर्गत नया खेड़ा गांव आता है, वहां के ग्रामीण जन है, बुजुर्ग लोग हैं, यहाँ पे हमारे साथ में कुछ युवा लोग भी हैं और आज हम इनसे इस चुनावी माहौल में जानना चाहते हैं कि इनके क्षेत्र के जो अभी विधायक रहे हैं राजवर्धन सिंह जी दत्ती गाँव, साथ ही अभी जो भंवर सिंह जी शेखावत उनके सामने है, तो ऐसी स्थिति में वो किसको पसंद करते हैं, कौन व्यक्ति काम करवाता है इस क्षेत्र में, ये सारी चीज़ें हम जानते हैं। तो सर आपका क्या नाम है?
सुरेश सिंह जी।
सुरेश सिंह जी, आप यहीं के निवासी हैं? ठीक है। तो हम आपसे जानना चाह रहे हैं कि जो अभी जो दो प्रतिद्वंदी है, एक समय था जब ये दोनों आप आमने सामने थे, लेकिन जो इनकी पार्टियां थी वो डिफरेंट थी, आज पार्टियां बदल चुकी हैं। तो ऐसी स्थिति में आपको क्या लगता है कि जैसे साढ़े तीन साल से राजवर्धन सिंह जी यहाँ पे मंत्री रहे हैं और आपके क्षेत्र में, तो अब आपका समर्थन किधर है?
के है राजवर्धन सिंह जी। हाँ।
राजवर्धन जी को ही। क्या आप उनके बारे में क्या विचार रखते हैं?
अच्छो विचार है उना के काम कराए उना है।
काम किया उन्होंने जी।
हाँ।
आपका क्या नाम है दादा?
मेरा नाम मोहनदास बैरागी।
बैरागी जी, आपको क्या लगता है राजवर्धन जी को लेके आपके क्या विचार है? उनके विरोधी जो व्यक्ति है साथ में सामने हैं भंवर सिंह जी शेखावत, इन दोनों को लेके आप कैसे देखते हैं?
देखो, राजवर्धन सिंह जी ने जो काम किया है वो आज दिन तक सत्तर साल में कांग्रेस ने कभी नहीं किया।
कभी नहीं किया जी, मतलब भारतीय जनता पार्टी को पूर्ण सहमत, पूर्ण।
भारतीय जनता पूर्ण पूर्ण संबंध।
सर आपका क्या नाम है?
दरियाव सिंह।
दरियाव सिंह जी, यही नया खेड़ा के रहने वाले हैं। तो दरियाव सिंह जी, हम आपसे ये जानना चाहते हैं कि आपके क्षेत्र को आज भी साढ़े तीन साल में जैसे आ, सभी बोल रहे हैं कि भाई एजुकेशन को लेके, स्वास्थ्य को लेके जो काम हुआ है, क्या वास्तव में भारतीय जनता पार्टी ने ये काम किया है?
हाँ किया ना।
और भारतीय जनता पार्टी के अलावा और क्या सोचते हैं, जैसे तीन सौ सत्तर धारा भारतीय जनता पार्टी ने हटाई, और भी ऐसे काम जो असंभव थे, उसको देखते हुए आप क्या कहना चाहेंगे?
हाँ बहुत बढ़िया काम किया उन्होंने।
अच्छा, आपका नाम क्या है सर?
हाँ।
विक्रम सिंह जी, आप क्या बोलना चाहेंगे? कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी दो आपके सामने दो प्रतिद्वंदी हैं, तो इन दोनों को लेके आपका क्या रुख है?
हमारा रुख तो पूरा बीजेपी का है।
बीजेपी का है।
हाँ, बहुत अच्छा काम हो रहा है यार, हमारे लिए तो एक नंबर काम चल रहा है।
कारण क्या है, क्या लगता है आपको? जी जी, ए, अच्छा, खेत खेत पे रोड आपके इस चावला पट्टी में काम हुआ है?
खेत खेत पर रोड बन गया, और क्या चाहिए है? बहुत काम होया, बहुत सब ने निगे मारिया, भारी बरसात में काम करिया।
बहुत काम हुआ। अच्छा अच्छा, तो स... अच्छा अच्छा अच्छा, सर का कहना है कि सभी क्षेत्र में बहुत सारा काम हुआ है।
हाँ।
कुछ युवा भी हमारे साथ में। क्या नाम भाई साहब आपका?
गौतम।
गौतम भाई, आप कैसे देखते हैं आज भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस दोनों को?
भारतीय जनता पार्टी ने जो काम करवाया वो कांग्रेस के राज में नहीं हुआ।
नहीं हुआ। और इसके अलावा जैसे मोदी जी है, शिवराज जी है और आपके क्षेत्र में राजवर्धन जी है, तो आपको क्या लगता है फिर राजवर्धन जी आना चाहिए?
आएंगे ही सही हो तो।
आएंगे ही सही, मतलब ऐसा विश्वास है आपको? आपको क्या लगता है भाई साहब, क्या नाम आपका?
विशाल।
विशाल जी, क्या क्या लगता है आपको?
बीजेपी आएगी।
बीजेपी आएगी। तो बीजेपी में जैसे मोदी जी, उनके लिए आपके क्या विचार है?
जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे।
अच्छा, जो राम को लाए हम उनको लाएंगे। तो राजवर्धन जी, आप राजवर्धन जी यहाँ भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी है, वो आपके लिए यहाँ क्या लाए हैं?
वो बहुत कुछ लाए हैं, बहुत विकास किया इन्होंने, मतलब दो ढाई में बहुत में बहुत ज़्यादा विकास कर दिया। आज तक कोई पार्टी नहीं कर पाई है यहाँ पे।
अच्छा
पहले भंवर सिंह जी शेखावत थे भाजपा में, उन्होंने बहुत विकास किया, अपन आज उन्होंने पार्टी चेंज कर ली है तो उधर चले गए। फिर हमारे दत्ती गांव जी आए, हैं, वो उन्होंने बहुत विकास किया है, शेखावत जी से भी ज़्यादा विकास किया है उन्होंने, दत्ती गांव जी ने।
पार्टी गलत चुन ली, अब वो तो आना मुश्किल है।
तो हम तो हमारा वोट दत्ती गांव जी को ही जाएगा।
आप कह रहे हैं कि पार्टी बदल, क्या कहना चाह रहे थे आप अभी?
उनने पार्टी चेंज कर ली, अब कांग्रेस पार्टी से तो वो जीत के उम्मीदवार कम ही है अब। हाँ।
इनका कहना है उन्होंने गलत पार्टी चुन ली है। और ये बुजुर्ग और युवा दोनों मिलकर, और मैं इनको बुजुर्ग नहीं कहूंगा, ये युवा बुजुर्ग है, क्योंकि जिस तरह से इन्होंने अपने विचार रखे हैं, तो ये नया खेड़ा गांव है जहां पर इन्होंने अपने विचार रखे हैं भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस को लेकर के किसने हमारे क्षेत्र में विकास करवाया। और आगे हम ऐसे ही जानते रहेंगे मतदाताओं की जो विचार है वो। आज हम बदनावर विधानसभा के ग्राम कचनारिया में हमारी टीम sadhna news madhyapradesh एक सर्वे कर रही है, जिसमें हम यहाँ की जनता से जानना चाह रहे हैं कि वास्तव में क्षेत्र में जो उद्योग मंत्री रहे हैं, विधायक है, वो उन्होंने किस तरीके से यहाँ क्षेत्र में काम किया है। यहाँ की जनता से पूछते हैं। सर, क्या नाम आपका?
सुरेंद्र सिंह सोलंकी।
सुरेंद्र सिंह जी सोलंकी। तो आपका जो क्षेत्र आता है ये चामला पट्टी कही जाती है, इधर जो यहाँ के विधायक है सिंह जी दत्तेगांव, उन्होंने किस तरह से काम किया यहाँ पे?
अच्छा काम, बहुत बढ़िया काम करा है साहब।
अच्छा काम किया है।
हाँ,
तो अभी जो दो प्रतिद्वंदी है, आज ये 2013 और 2023 में एक अंतर हुआ है कि 2023 में राजवर्धन सिंह जी दत्तीगांव कांग्रेस में थे, भंवर सिंह जी शेखावत भारतीय जनता पार्टी में है। ऐसी स्थिति में आज सब कुछ विपरीत हो चुका है, इसको आप कैसे देखते हैं, किसे जिताने वाले इस बार आप?
भारतीय जनता पार्टी को।
भारतीय जनता पार्टी को जिताने वाले। क्या नाम आपका?
गजराज सिंह।
गजराज सिंह जी, क्या नाम है आपका? तो गजराज सिंह जी, आप जो स्थिति है आज भारतीय जनता पार्टी कांग्रेस, तो आप भारतीय जनता पार्टी को जिताएंगे कांग्रेस को जिताएंगे?
नहीं, हम तो बीजेपी में ही।
भारतीय जनता पार्टी में क्या कारण है इसका?
इसका मतलब हमारे को चामला वगैरह सब डैम वगैरह अच्छी सुविधा मिली हमको, रोड भी वगैरह अच्छा, बहुत अच्छा मिला हमको।
अच्छा, डैम वगैरह की सुविधाएं भारतीय जनता पार्टी ने आपको डैम वगैरह की सुविधाएं दी। क्या नाम सर आपका?
विजय शर्मा।
विजय जी शर्मा, क्या लगता है आपको इस बार?
बिल्कुल राजवर्धन सिंह जी सौ परसेंट जीतेंगे।
100% राजवर्धन सिंह जी को जिता रहे हैं, क्या कारण है इसका?
काम किया उनने हमारे चामला पट्टी में बहुत अच्छा।
काम किया है। आपका क्या नाम है?
गोवर्धन सिंह।
क्या गोवर्धन सिंह जी, क्या देखते हैं आप, क्या होगा आगे? कोई किसको जिता रहे हैं आपके गांव की तरफ से आप लोग?
राजवर्धन।
राजवर्धन जी को जिता रहे हैं, क्यों, क्या कारण है?
बहुत काम किया।
काम किए हैं उन्होंने। जी, आपका क्या नाम है?
सर प्रेम सिंह जी सोलंकी।
प्रेम सिंह जी सोलंकी। तो सोलंकी जी किसको वोट दे रहे हैं इस बार आप?
राजवर्धन सिंह।
जी, दत्ती गांव जी के।
दत्ती गांव में जाऊँ।
आपका नाम क्या है?
कुशाल सिंह गोहिल।
कुशाल सिंह जी, क्या बोल रहे हैं आप इस बार, क्या रहेगा?
हम ये बीजेपी रहेगा।
बीजेपी रहेगा, क्यों?
हाँ, ख- खेत सड़क योजना बहुत अच्छी बढ़िया बनाई उन्होंने।
कई लोग बोलते हैं कि केंद्र में मोदी जी चाहिए, शिवराज जी नहीं चाहिए, ऐसी जो स्थितियां बन रही है उसके लिए क्या कहेंगे आप?
नहीं, शिवराज जी भी चाहिए, मोदी जी भी चाहिए और हमारा राजवर्धन जी भी चाहिए।
और राजवर राजवर्धन जी भी चाहिए।
हाँ।
आपको सर?
बीजेपी सरकार ही चाहिए अपने को।
बीजेपी सरकार, क्या कारण है?
काम अच्छा हो रहा है, अच्छा विकास हो रहा है mp का, इससे बढ़कर और क्या चाहिए।
काम हो रहा है। अच्छा, और इधर से कोई, आपका क्या नाम है सर?
रामस्वरूप सोलंकी।
राम स्वरूप क्या नाम है? राम स्वरूप सोलंकी, मतलब किसको लेके आएंगे फिर आप राम स्वरूप जी?
हम दत्ती गांव के लेके आएंगे।
दत्ती गांव जी को लेके आएंगे। ऐसा इतना जो प्रेम है दत्ती गांव जी से, क्या कारण है?
काम अच्छा किया ना, विकास किया।
काम अच्छा किया। आप लोगों की सुनते हैं, कई लोग बोलते हैं कि दत्ती गांव जी फोन नहीं उठाते, आप लोगों की सुनते हैं नहीं सुनते हैं?
सुनते हैं।
सुनते हैं। हाँ। आपका क्या नाम है?
वीरेंद्र सिंह सोलंकी।
वीरेंद्र जी, क्या लगता है आपको इस बार?
इस बार भी दत्ती गाँव जी आएंगे।
तो इस बार कितने मतों से जिताएंगे आप उनको?
वो तो अब जीत जाएंगे, वो अब क्या है।
जीत जाएंगे, जीत जाएंगे। इधर और भी कुछ युवा, क्या नाम आपका?
लोकेंद्र।
लोकेंद्र जी, क्या लगता है आपको बीजेपी सरकार को क्यों लेके आएंगे आप?
बीजेपी सरकार आई है, क्योंकि कार्य बहुत अच्छा किया उसने। चावला पट्टी
कार्य अच्छा किया। आपके इधर कोई अच्छा बड़ा कार्य क्या हुआ?
किया, डैम बन गया, पुलिया बन गई बड़े।
डैम बन गया आपका?
हाँ, पर।
जी, आपका क्या नाम है?
जी रमेश जी परमार।
रमेश जी परमार। परमार साहब, आपको क्या लगता है
अच्छा विकास हुआ है सर, और क्या।
विकास हुआ है? तो भारतीय जनता पार्टी या कांग्रेस?
भारतीय जनता पार्टी।
भारतीय जनता पार्टी। तो ये है ग्राम कचनारिया, यहाँ के युवा लोग, यहाँ के बुजुर्ग लोग, ये इनका पूरा समर्थन जो है वो दत्तीगांव जी के लिए है। और इनकी बातों से ऐसा लगा कि जैसे उनके लिए बड़ा प्रेम है इनको, ये कह भी रहे कि उन्होंने बड़ा विकास करवाया हमारे क्षेत्र में। तो निश्चित तौर पर और हम आगे दूसरे गाँवों में जाकर युवाओं की और बुजुर्गों की उनकी राय लेंगे कि वास्तव में, अ, क्षेत्र में जो पार्टियां जिन, जिनको प्रत्याशी बनाती है तो वो प्रत्याशी बनने के बाद में वास्तव में काम करते हैं या नहीं करते हैं। तो हमारे साथ बने रहिए आगे और हम ऐसे ही आपको news देते रहेंगे। आज अभी हम ग्राम बड़ोदिया में हैं और यहाँ हम जान रहे हैं लोगों की प्रतिक्रिया कि अभी चुनावी माहौल चल रहा है और ये लोग किसको पसंद करते हैं, क्यों करते हैं, और वास्तव में जो पार्टियां प्रत्याशियों को टिकट देती है तो प्रत्याशी विधायक बनते हैं या मंत्री बनते हैं, उसके बाद वो काम करते हैं या नहीं करते हैं। तो भाई साहब, क्या नाम आपका? आप यहीं के रहने वाले हैं? क्या नाम आपका?
आलोक शर्मा।
आलोक जी शर्मा। शर्मा जी, अभी, आ, वर्तमान में राजवर्धन सिंह जी विधायक हैं यहाँ पे, जो कि उद्योग मंत्री भी रहे हैं। कैसा काम किया उन्होंने इस क्षेत्र में?
बहुत अच्छा काम किया है उन्होंने। हमारे यहाँ तो रोड और पुल भी बनवाए हैं।
अच्छा,
बड़ोदिया में दो पुल बना दिए हैं। और
तो इस, इस बार आप, इस बार आप क्या सोच के बैठे हैं? दोनों प्रत्याशी 2013 के हैं और 2013 के जो प्रत्याशी दोनों की पार्टियां बदल चुकी हैं आज, तो उसको आप किस दृष्टि से देखें, आप किसको जिता रहे हैं आप लोग?
हम राजवर्धन सिंह जी को जिताएंगे।
राजवर्धन सिंह जी को जिता रहे हैं। सर, क्या नाम आपका?
गोकुल सिंह।
गोकुल सिंह जी। गोकुल सिंह जी, आप कैसे देखते हैं अपने क्षेत्र को और कौन प्रत्याशी अब जीत के आना चाहिए?
दत्ती गांव जी।
दत्ती गांव जी, काम किया उन्होंने इस क्षेत्र में?
किया ना।
भारतीय जनता पार्टी ने जो उन पर दूसरी बार विश्वास किया है तो सही किया है?
सही है।
सर, आपका क्या नाम है?
अपना शंकर सिंह।
कौन जीत रहा है इस बार? आपका समर्थन आपके गांव की तरफ से किसको है?
अपने गांव तरफ तो बीजेपी है।
बीजेपी, भारतीय जनता पार्टी। भारतीय जनता पार्टी के प्रधानमंत्री मोदी जी हैं, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह जी चौहान हैं। किसी से शिकायत?
कोई शिकायत नहीं है, अच्छा काम चल रहा है, सम्मान निधि मिल रही है, और लाडली बहन योजना सब अच्छा चल रहा है काम।
सम्मान निधि मिल रही है। हाँ जी, लाडली बहन योजना भी चल रही है। आपका क्या नाम है?
राकेश दास जी।
राकेश जी। राकेश जी किसको जिता रहे हैं इस बार आप इधर से?
राजवर्धन सिंह।
राजवर्धन सिंह जी को। आप मतलब सभी लोग जो गांव के लोग हैं लगभग, मतलब राजवर्धन जी से कोई शिकायत नहीं? जी क्या क्या नाम आपका?
हाँ, सभी का एक ही।
अर्जुन सिंह जी।
अर्जुन सिंह जी, कैसे देखते हैं अभी आप अपने क्षेत्र में जो विकास हो रहा है?
अच्छा विकास हुआ है।
अच्छा विकास हुआ। कोरोना में किस तरह से उन्होंने संभाला आपके इधर गांव में?
अच्छा हुआ।
अच्छा, अच्छे तरीके से संभाला। सर आपका क्या नाम?
जय सिंह जी।
जय सिंह जी। जय सिंह जी, कैसे देखते हैं अभी आप, क्या स्थिति है आपके इधर की?
राजवर्धन सिंह जी।
राजवर्धन सिंह जी को आप सभी मिलकर जिता रहे हैं, क्योंकि अभी इधर जितने जहां जा रहा हूं वहां सभी उनके लिए बोल रहे हैं। बाबू जी क्या नाम आपका?
कैलाश दास।
कैलाश जी, आपकी कितनी उम्र है अभी?
मैं साठ।
साठ वर्ष से, और अभी पच्चीस वर्षों से लगातार आप राजवर्धन सिंह जी को देख रहे हैं, कैसे क्या है व्यवहार, कैसा है आप लोगों से?
नहीं नहीं अच्छा काम सब। अरे सब लोग से अच्छा है वो तो।
हर तरीके से बढ़िया काम है। तो ये है ग्राम बड़ोदिया, जहां पर आ, सभी ग्रामवासी बोल रहे हैं कि राजवर्धन सिंह जी ने जिस तरह से यहाँ काम किया है और भारतीय जनता पार्टी ने जिस तरह से उन पर विश्वास किया है, तो निश्चित तौर पर वो खरे उतर रहे हैं। लोगों की जो आकांक्षाएं रहती है एक प्रतिनिधि से, उस पर वो खरा उतर रहे हैं। sadhna news की टीम हमारी ग्राम बड़ोदिया में सभी जो जनता है उनका विचार जान रही थी। इसी बीच हमारी मुलाकात यहाँ के जो जनपद अध्यक्ष है बदनावर के श्री डॉक्टर प्रहलाद जी, जिन्हें सब डॉक्टर साहब भी कहते हैं, उनसे हमारी मुलाकात हुई, जो कि भारतीय जनता पार्टी का प्रचार कर रहे हैं। आज हम उनसे जानते हैं कि वास्तव में लोग भारतीय जनता पार्टी के प्रति कैसी भावना रखते हैं, क्योंकि ये प्रचार में उन्हें लगातार लोगों का रिस्पॉन्स मिला होगा। तो डॉक्टर साहब, आपका sadhna news स्वागत करती है, सर आपका भी स्वागत करती हैं। और हम आपसे ये जानना चाह रहे हैं कि जिस तरह से मोदी जी ने तीन सौ धारा हटाई है, उसके बाद में भारतीय जनता पार्टी के प्रति या उसके पहले लोगों की क्या प्रतिक्रिया है?
मोदी जी ने जब से 370 धारा हटाई है, लोगों के दिल में, क्योंकि लोग चाहते थे कि उनको भरोसा ही नहीं था, जो पिछली सरकारें थी उन पे कतई भरोसा नहीं था, तो उनको मोदी जी पे उनको जब 2014 में 14 में जीता के केंद्र में बिठाया और प्रधानमंत्री बनाया, उनको आशा दी कि भाई 370 की धारा हटेगी और बिल्कुल हटेगी, तो उनका पूरा विश्वास मोदी जी पे है। देश की प्रगति और विकास के लिए, भारत माता को परम वैभव पर पहुंचाने के लिए मोदी जी आज काम कर रहे हैं। राम मंदिर का भी काम करा उन्होंने, उसके प्रति भी लोगों का अस्सी आस्था का एक केंद्र था राम मंदिर, कई दिनों से अटका हुआ काम था, वह भी काम मोदी जी ने किया है। आज मोदी जी को पूरे देश में लोग चाहते हैं।
अच्छा, 2013 में जो राजवर्धन जी थे वो कांग्रेस में थे और भंवर सिंह जी शेखावत थे बीजेपी में थे। आज दोनों प्रत्याशी चेंज हो गए। क्या लग रहा है आपको जनता का, जब जनता से आप जाके मिल रहे हैं तो जनता का क्या रिस्पॉन्ड है अभी?
जनता का भारतीय जनता पार्टी के और अच्छा रुख है, वो राजवर्धन सिंह जी जी को वापस जिताना चाहते हैं, क्योंकि उन्होंने इस मंत्री पद के रहते हुए इस क्षेत्र के विकास में कोई कमी नहीं रखी है। उन्होंने इस बदनावर क्षेत्र के तस्वीर और तकदीर दोनों बदलने का काम किया है। यह चामला पट्टी जिस क्षेत्र में हम खड़े हैं वो जनसंघ से जमाने से जानी जाती है। उधर पहले जनसंघ में हमारे डॉक्टर गोवर्धन लाल जी शर्मा जी जो केसुर के विधायक का चुनाव लड़ते थे, उस टाइम भी इस क्षेत्र से भरपूर समर्थन मिलता है और आज भी भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में भरपूर समर्थन मिलने जा रहा है, क्योंकि राजवर्धन सिंह जी ने इस क्षेत्र में का पिछड़ा हुआ एक क्षेत्र था, इसमें विकास के काम काफी करवाए, गांव-गांव तक सड़कों का काम किया है। यहाँ दुधवाल से बड़ोदिया तक सड़क और ब्रिज का काम किया है।
बीड़ से लगा के नावदा तक भी सड़क का काम करवाने का काम किया, कानवन से बीड़ तक भी प्रधानमंत्री का काम किया। ऐसे कई सड़कों के माध्यम से भी विकास काम किया है। और तो और बंधुओं, क्योंकि यहाँ किसानों की एक बहुत बड़ी बैराज की एक समस्या थी कि पानी रोकना चाहिए। चामला नदी के किनारे गांव बसे हुए हैं सभी, उससे किसानों को पानी रुकने से के खेती में बहुत फायदा मिलता है। तो मंत्री जी के माध्यम से इस क्षेत्र, इस चामला में पांच पांच बैराज बनाने का काम किया है। एक पडूनिया में बनाया, एक जलोद में बनाया, एक बीड़ में भी प्रस्तावित है, एक नागदा में प्रस्तावित है, एक पाकुरली में प्रस्तावित है। तो इस माध्यम से इस बदनावर पूरी विधानसभा में पांच ब्रिज बनाने का काम मंत्री जी ने किया है। तो इससे इस क्षेत्र की जनता को उनके प्रति अगाध प्रेम है। वो चाहते हैं कि फिर से हम राजा राजवर्धन सिंह जी को इस क्षेत्र का नेतृत्व दें, विधायक बनाएं, bhopal पहुंचे और फिर मंत्री बन के इस क्षेत्र में आए, तो बचे हुए काम सब पूरे इस विधानसभा में।
तो ये है डॉक्टर प्रहलाद जी जो लगातार प्रचार कर रहे हैं भारतीय जनता पार्टी का, और इधर इस क्षेत्र के वो जनपद अध्यक्ष प्रतिनिधि भी हैं। और जिस तरह से उन्होंने अपने पार्टी के जो काम गिनाए हैं, जिस तरह से मोदी जी काम कर रहे हैं, जिस तरह से शिवराज जी काम कर रहे हैं, जिस तरह से राजवर्धन जी इस क्षेत्र में काम कर रहे हैं, हम सुबह से इस क्षेत्र में लगे हुए हैं। जनता का हम लोगों ने उनसे उनकी इच्छाएं जानी, उनको उन्होंने बताया कि वास्तव में जब भारतीय जनता पार्टी ने लगातार किस तरह से इस क्षेत्र में विकास किया है और जो ये विकास की गंगा पिछले साढ़े तीन साल में बही है, उसमें डेढ़ साल से लगभग का कोरोना का जो काल था उसको यदि छोड़ दिया जाए तो बहुत ही कम समय में जो भारतीय जनता पार्टी ने यहाँ काम किया है वो वास्तव में तारीफ काबिल है। इसीलिए यहाँ पर जनता भारतीय जनता पार्टी का समर्थन कर रही है। हमारे साथ बने रहिए। मैं ओम प्रकाश टेलर, हमारे कैमरामैन हर्षिल पटेल के साथ में।